कभी आपने इस बात पर गोर किया है कि इंडिया गडबंधन के नेता या कॉंग्रिस के नेता इतनी आसानी से अपने विचार धारा के साथ समझोता करके भारती जंता पार्टी की गोद में कैसे बढ़ जाते हैं। क्या वज़ा है कि इंडिया गडबंधन के नेता धीरे धीरे कई नेता जो हैं अब वो भाजपा की गोद में जाकर बैठ गए याद कीजे कुछी दिनों पहले की बात थी जब हम इस बात की चर्चा कर रहे थे कि इंडिये के कुनबे में सिर्व एक भाजपा है और बस कुछी दल मगर जैसे जैसे चुनाफ गरीब आ रहा है कई नेता इंडिया गडबंधन को छोड़के इंडिये या फिर भाजपा के पाले में शामिल हो रहे हैं कभी आपने इस बात पर गौर किया कि ऐसा क्यूं कुछ चेहरों से मैं आपका परचाय करवाना चाहूंगा दोस्तों जैंत चौधी रालोद के नेता बाबा सिदी की पहले कॉंग्रिस में थे अब अजीत पवार के पास यानी एंसीपी अजीत पवार फैक्शन के पास जा रहे हैं मिलन दियोडा कॉंग्रिस के नेता इनके पिता भी कॉंग्रिस में आरसे से शामिल थे इसके लावा जोतरा द विचारधारा के साथ समझोता करके अब भाजपा की गोद में जा बैठे हैं। जाच एजिंसी का डर, इस बात का डर कि आपको जेल में डाल दिया जाएगा। तो तीन पैमाने मैंने आपके सामने पेश किये दोस्तों। अब मैं आपके सामने वो तमाम चेहरे पेश करूँगा और आप देखेंगे कि हर चेहरा इन तीन पैमानों पर खरा उतर रहा है। सबसे पहले आपके सामने बाबा सिदीख ये कॉंग्रिस के साथ अरसे से थे और अब वो किसके साथ शामिल हो गए हैं। एन सीपी के साथ नहीं नहीं शरत पवार वाली एन सीपी नहीं अजीत पवार वाली एन सीपी वो अजीत पवार जो की भारती जनता पार्टी वाली सरकार में डेपटी चीफ मिनिस्टर हैं वो अजीत पवार जिनके बारे में देवेंद्र फड़नवीस ने कह दिया था कि अगर हम सत्ता में आ गए तो अजीत दादा चक्की पीसिंग यान पीसिंग यान पीसिंग, अब चक्की पीसना तो बहुत दूर की बात है, उन्हीं के साथ में आकर बैठ गए, बाबा सिदीग जो हैं, वो अजीत पवार की NCP में शामिल हुएं, इस कार्थ क्या हुआ, यानि अब कितना खोकला है ना, अब आप कहेंगे कि बाबा सिदीग ने ऐसा क्यूं किया, उसके पीछे है जो मैंने पहला कारण बताया था, एजिंसी का डर, बाबा सिदीग के खिलाफ, ED और सरकारी जाच एजिंसी कई मामलों में जाच कर रही है, अब हम नहीं जानते कि वो जा भाजपा की गोद में जाकर बैड़ गये हैं, यानि कि भाजपा की वाशिंग मशीन में उन्होंने चलांग लगा दिया है, तो स्वाभाविक से बात है, उनके खिलाफ कोई जाच नहीं होने वाली है, यानि कि बाबा सिदीग तो श्मुक्त हो गये हैं, कोई जाच नहीं हो हैं, हेमंत बिस शर्मा, गंभीर आरोप थे, भाजपा में शामिल हुए, आज की तारिक में वो असम के मुख्यमंत्री हैं, भाई भाजपा की तरफ से, तो बाबा सिदीग के सामने मामला है, बाबा सिदीग जानते हैं कि अगर वो कॉंग्रेस के साथ बने रहेंगे, तो मा अलग है कि ना मनीस सोदिया ना संजे सिंग उनके खिलाफ कोई सुबूत नहीं है, कोई मामला साबित नहीं हुआ, मगर चूकी एजनसीज एक केस बना देती है, उनकी गिरफतारी हो जाती है, और फिर अदालतें भी उनके संड्रक्शन में नहीं आती, इस बात का डर बाब आप अमर उजाला की एक खबर देखें, तो ये बताया जा रहा है कि भाजपा के साथ उनका लगभग समझाता बन गया है, और वो छलांग लगाने वाले हैं, ये बात सुनके बहुत अटपटी लगती है दोस्तों, क्योंकि जब किसान आंदूलन कर रहा था, जब भाजपा के कई नेता जो हैं, वो किसानों के पक्ष में खड़े हो रहे थे, मगर आज सिर्व इसलिए कि अखिलेश यादव के साथ एक या दो सीटों पर समझोता नहीं हुआ, मत्भेद हो गया, अब आप शलांग लगाने को तयार हो गएं, कहां गई आपकी विचार धारा, कहां ग ये ना भूलें कि जैन चौधरी चौधरी अजीत सिंग के बेटे हैं, और चौधरी अजीत सिंग का भी इतिहास रहा है कि भई जो सक्ता में हैं और वो इसी तरह से राजनीतिक पाला बदलते रहते थे, जैन चौधरी के बारे में कहा जा रहा था कि भई वो इस तरह का तूड़ गया है वो सक्ता से जादा दूर नहीं रह सकते या फिर कहीं ऐसा तो नहीं है कि भाजपा के हाथ में कोई ऐसी चाबी है कोई ऐसा राज है जो जैन चौधरी के लिए मुश्किल पढ़ता जा रहा है हम नहीं जानते मगर एक बात ते है कि दो या एक सीट पर अखिल श्यादव के साथ मद्भेद है तो वो भाजपा की गोद में जाकर बैटने को तयार है क्योंकि यह जो तमाम खबरे आ रही हैं जैन चौधरी ने इसका खंडन अब तक नहीं किया वह इतनी बड़ी बात हो रही है तमाम न्यूस चैनल्स का जिक्र कर रहे हैं आप खामोश क क्यों हैं साफ हो जाता है कि जैन चौधरी के मन में अगर ये ख़बर सही साबित होती है वो चाहते हैं कि भई अगर दोहजार चौबीस में दोबारा भाजपा सत्ता में आ जाए तो केंदर में एक मलाईदार पद मिले बिलकुल उसी तरह से जैसे जोत्रादित सिंधिया को उनके पिता माधवरा सिंधिया कॉंग्रेस में थे मगर मुख्यमंत्री नहीं बने तो अपने साथ 22 विधायकों के साथ कमलनात की सरकार तो गिरा ही दी भाजपा की तरह से राजसभा में घुसे और केंदर में मलाईदार पद भी मिल गया तो जैंत चौधरी के लिए कही न कई देख रहे हैं किसको जैंत चौधरी यहाँ पर देख रहे हैं जोतरादित सिंधिया को इसलिए दोस्तों राजनीती में अब विचार धारा कोई माईने नहीं रखती अब हम बात करना चाहते हैं एक और खिलाडी की वो है मिलन दिवरा दोस्तों मिलन दिवरा वो शक्स थे जो शायद 30-35 साल की उमर में UPA2 में मंत्री बन गए थे क्यों कि वो एक राजनीता एक दिगज राजनीता के बेटे थे अब पिछले 10 सालों से वो सक्ता से बाहर थे खबर ये भी आ रही थी कि वो जहां से सांसद हुआ करते थे मुंबई साउथ वो सीट उधव सेना के निता को मिलने वाली है अब इन तमाम चीजों से वो थोड़े बौकलाए हुए थे असहज महसूस कर रहे थे नतीजा ये हुआ कि उन्होंने कॉंग्रेस छोड़ा जिसके साथ वो अरसे से थे और कारण क्या बताया कि कॉंग्रेस जो है उनके पास बस एक मुद्दा है प्र प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी यानि भारत सरकार प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी यानि भाजपा प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी यानि पूरा समग्र संग परिवार तो उन्हें आप सिर्फ एक व्यक्ति तक क्यों सेमित कर रहे हैं और ये किस तरह का तरक हुआ हु से शौकिंग बात दोस्तों अब वो अपना मजाग भी बनवा रहे हैं हुआ क्या मैं उनका एक बयान जो उन्होंने अभी अभी दिया उसकी तरफ आपका ध्यान खीचना चाहूंगा यह मिलिन दियोडा का बयान उन्होंने कहा कि विपक्षिक बहुत खतरनाक खेल खेल रहा ह देश को दक्षिन और उत्तर में बांट रहा है प्रधान मंत्री ने इन विभाजन कारी नीतियों की सही माइने में आलोचना की है वो आगे ये भी कहते हैं कि केरल जिस पर इतना जादा करजा है वो धरना कर रहा है जंतर मंतर पर अपनी वित्तिय अन्यमित्ताओं को अपन करा के Electoral Stunns 24 स्टंट कर रहे हैं यह बात ही अब कह रहे हैं अगर मैं आपको बतलाना चाहता हूं कि पहले इन्होंने क्या कहा था आपके स्क्रीश पर यह बयान यह देखिए यह बयान उन्होंने दिया था मार्च 2023 यानि की एक साल पहले उन्होंने कहा कि वित्त मंत्राले क है direct taxes में केंद्र सरकार को और उसे कितने रुपए मिलते हैं साथ रुपए 70 पैसे 7.7 रुपीज गुजरात 100 रुपए देता है और उसे मिलते हैं 31 रुपए 30 पैसे यही बात आज से एक साल पहले मिलिंदे ओडा कर रहे थे मगर एक साल बाद आपने अपने राग बदल दिये अपनी राय बदल दी जजबाद बदल गए कैसे बदल गए हम नहीं जानते हैं कहने का अरत क्या है दोस्तों इन तमाम नेताओं में कोई विचार धारा नहीं है दल से छलांग मार रहे हैं वो अंटी नैशनल पार्टी ये लोग सिर्फ और सिर्फ अपने व्यत्तिगत हितों के चलते जो है अपनी पार्टी को छोड़ रहे हैं अपनी जान बचाने को लेकर अपनी पार्टी छोड़ रहे हैं और भाजपा को ये चीज समझ आ गई है क्य कि होता क्या है दोस्तों हमारे राजनेताओं के हाथ में ताकत होती है और उस ताकत के जरीए वो कई अपराद करते हैं अपराद में लालच भी शामिल है भाजपा ये बात समझ गई है वो समझ गई है कि भाई राजनेताओं का लालच है वो उनकी कमजोर रग है उसे दबाओ तुरंत पाला बदलेंगे और तुरंत वो अपनी पुलिटिकल पार्टी को गाली देना शुरू कर देंगे यही हो रहा है भारती राजनीती में भाश्पा साम दाम दंड भेच से अपनी एजिंसी के सहरे ये सारा खेला कर रही है मैंने कहा ना इन पल्टू बाज राजनीताओं की ना कोई विचार धारा है ना कोई सोच है अब इसार शेर्मा को दीजिए इजासत नमस्कार स्वतंत्र और आजाद पत्रिकारिता का समर्थन कीजिए सच में मेरा साथी बनिये बहुत आसान है दोस्तों इस जॉइन बटन को दबाईए और आपके सामने आएंगी ये तीन विकल्प इन में से एक चुनिये और सच के इस सफर में मेरा साथी बनिये